हेलो my dear students, तो आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं Python के एक और स्टेटमेंट के बारे में जिसका नाम है कंटिन्यू। तो Python में कई सारे स्टेटमेंट होते हैं जिनको कंट्रोल फ्लो स्टेटमेंट और जंपिंग स्टेटमेंट कहते हैं, जिनका नाम है जैसे कि ब्रेक, जैसे कि कंटिन्यू, जैसे कि पास। तो ये सब कंट्रोल फ्लो स्टेटमेंट है और इसको ब्रेक जंपिंग स्टेटमेंट भी कहते हैं। तो जंपिंग स्टेटमेंट में मेनली ब्रेक और कंटिन्यू आते हैं। तो हम लोग ब्रेक का डिस्कशन इसे हमने पहले वाले वीडियो में कर लिया था। इस वीडियो में हमें डिस्कशन करना है कंटिन्यू स्टेटमेंट के बारे में। तो चलिए करते हैं कि कंटिन्यू का काम क्या होता है और हम इसे कब यूज़ करते हैं। तो Python में कंटिन्यू एक स्टेटमेंट है, इसको कीवर्ड भी कहते हैं। कंटिन्यू स्टेटमेंट का यूज़ होता है कि जब भी हमें अपने लूप को कंटिन्यू कराना हो और कुछ स्टेटमेंट को स्किप करवाना हो, यानी कि जो कंटिन्यू का जो मेन काम है वो होता है बाईपास द स्टेटमेंट, यानी कि कुछ स्टेटमेंट्स को किसी पर्टिकुलर कंडीशन पे बाईपास करवाना है तो हम लोग क्या करते हैं, कंटिन्यू स्टेटमेंट का यूज़ करते हैं। तो बाईपास द स्टेटमेंट, ये हमारा जो काम कंटिन्यू का काम होता है वो स्टेटमेंट्स को बाईपास करने का होता है, या फिर हम कह सकते हैं स्किप द स्टेटमेंट, कि स्टेटमेंट्स को स्किप करवाना है। किसी पर्टिकुलर कंडीशन में अगर हम कुछ स्टेटमेंट्स को एग्जीक्यूशन से रोकना चाहते हैं एग्जीक्यूशन के लिए कि ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट ना हो, तो उस टाइम पर हम क्या करते हैं, कंटिन्यू स्टेटमेंट को यूज़ करते हैं। तो किसी पर्टिकुलर कंडीशन में लूप के चलते कुछ स्टेटमेंट्स को एग्जीक्यूशन के लिए रोकना है और फिर नेक्स्ट इटरेशन के लिए उन स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करवाना है, तो उस टाइम पर हम कंटिन्यू स्टेटमेंट का यूज़ करते हैं। कुछ इस तरीके से, जैसे कि मान लो आपने कोई लॉजिक तैयार किया है वन से लेके हंड्रेड तक के लिए, मान लो कि वो लॉजिक जो है वो फिफ्टी सिक्स नंबर के लिए काम नहीं कर पा रहा है और आप कह रहे हो कि यार ये फिफ्टी सिक्स ना होता तो अच्छा होता। तो किसी भी तरीके से हम ये चाहते हैं कि मान लो इस फिफ्टी सिक्स स्टेटमेंट फिफ्टी सिक्स आने पर ये जो स्टेटमेंट हमने लिखे हैं ये एग्जीक्यूट ही ना हो, लेकिन फिर fifty seven, fifty eight, fifty nine और ऐसे हंड्रेड तक सभी नंबर्स के लिए ये कोड एग्जीक्यूट हो। तो अगर आप किसी पर्टिकुलर स्टेटमेंट्स को या लॉजिक को किसी पर्टिकुलर कंडीशन में स्किप करवाना चाहते हैं और फिर नेक्स्ट इटरेशन में उसको दोबारा से एग्जीक्यूट करवाना चाहते हैं, तो वहाँ पर हम कंटिन्यू स्टेटमेंट का यूज़ करते हैं। चलिए देखते हैं एक एग्जाम्पल के थ्रू कि कैसे कंटिन्यू स्टेटमेंट काम करता है। तो हमने एक लूप चलाया फॉर आई इन रेंज, इसका यूज़ भी हम लोग क्या लूप में ही करते हैं। कंटिन्यू स्टेटमेंट लूप जैसे कि फॉर या वाइल में यूज़ होता है, इसका यूज़ करके हम स्टेटमेंट्स को स्किप करा देते हैं और पर्टिकुलर कंडीशन में उन स्टेटमेंट्स को या लॉजिक को वो एग्जीक्यूट नहीं करता है, लेकिन फिर नेक्स्ट इटरेशन के लिए हम लोग वापस आके काम करते हैं। ब्रेक क्या करता था, ब्रेक में हमारा लूप ही रुक जाता था। इसमें कंटिन्यू स्टेटमेंट लूप को रोकता नहीं है, लूप वहाँ तक चलने वाला है जहाँ तक चलाया गया है, पूरा चलेगा। पर बीच में कहीं किन्हीं पर्टिकुलर कंडीशंस में अगर हमें लॉजिक को रुकवाना हो कि ये नेक्स्ट इटरेशन के लिए चले, इस बार ना चले, तो हम कंटिन्यू स्टेटमेंट का यूज़ करेंगे। For example for I in range, ब्रैकेट में हम इसको वन से लेके टेन तक चला देते हैं तो वन से इलेवन लिख दिया और यहाँ पे कॉलन साइन लगा दिया। हम चाहते हैं कि वन से लेके टेन तक की सारी काउंटिंग प्रिंट हो, लेकिन सिक्स और एट ये दो नंबर प्रिंट ना हो। तो अगर हमने नॉर्मली प्रिंट आई करवाया तो आपको पता है कि अगर हम इस तरीके से एक लूप चलाएंगे और इसको रन करके देखें तो इसका जो आंसर है वो वन से लेकर टेन तक की काउंटिंग आएगी। चलिए देख भी लेते हैं। एफ फाइव प्रेस किया, एंटर, यहाँ पर देखा हमने एक से लेकर टेन तक की काउंटिंग आ गई। अभी क्या है कि लेकिन अब हम चाहते हैं कि अब एक से लेकर दस तक की काउंटिंग आए, लेकिन सिक्स और एट प्रिंट ना हो। तो अब ऐसा कैसे हो सकता है? लूप चलेगा तो सिक्स और एट को ज़रूर प्रिंट करेगा, लेकिन यहाँ पर हम कंटिन्यू स्टेटमेंट की हेल्प से, कंटिन्यू कीवर्ड की हेल्प से ये काम करवा सकते हैं। देखिए कैसे, हम लोग यहाँ पे एक इफ़ लगाएंगे और उसमें एक कंडीशन डालेंगे कि यदि आई की वैल्यू, यानी कि जब आई की वैल्यू इक्वल इक्वल हो सिक्स के, और हमें एक चीज़ और छुड़वाना था एट को, तो हम लिख देंगे और आई इक्वल इक्वल एट। तो जब आई की वैल्यू सिक्स हो और आई की वैल्यू जब एट हो, मान लो हमने यहाँ पर दो कंडीशन के लिए सेट कर दिया कि सिक्स और एट दोनों ही प्रिंट नहीं होने चाहिए, तो जब आई की वैल्यू सिक्स हो और आई की वैल्यू एट हो तो ये जो लूप है वो कंटिन्यू हो जाए। तो हम यहाँ पर कंटिन्यू कीवर्ड का यूज़ कर देंगे कुछ इस तरीके से, और ये हमारा भी कंप्लीट है। तो अब इसमें हो गया क्या, ये लूप चलेगा वन से लेके टेन तक और सारे नंबर्स डिस्प्ले करेगा सिवाय सिक्स और एट को छोड़ के, क्योंकि सिक्स और एट आने पर ये लूप कंटिन्यू कर जाएगा। तो पहले हम लोग आंसर देखते हैं, उसका थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे। तो अभी हमने यहाँ पे देखा one two three four five, उसके बाद सिक्स छूटा है, सेवन है, एट छूटा है, नाइन है और टेन है। ओके, तो देखो क्या हो रहा है यहाँ पे, <clears throat> जब ये one two three four five के लिए आया तो ये कंडीशन फॉल्स थी, तो कंडीशन फॉल्स होने की वजह से ये नीचे तक गया और उसने प्रिंटिंग करी, यानी कि वन से लेके फाइव तक सब प्रिंट हो गए और हमने देखा भी था कि सारे प्रिंट थे। उसके बाद जब आई की वैल्यू सिक्स हुई होगी तो उस टाइम पर ये वाली जो कंडीशन है वो हमारी ट्रू हो गई। अभी जो और कहता है कि जितनी भी कंडीशन लगी हो उसमें अगर एक भी ट्रू हुआ तो हम चल जाएंगे। तो आई की वैल्यू सिक्स होने पर ये कंडीशन ट्रू हो गई, ओवरऑल ये ट्रू हो गया और ये अंदर आके उसने कंटिन्यू कर दिया। तो कंटिन्यू करने से क्या हुआ, ये कंट्रोल सीधा यहाँ से ऊपर चला गया इस स्टेटमेंट को छोड़ते हुए, यानी कि कंट्रोल इस स्टेटमेंट पे नहीं गया, क्योंकि अगर जाता तो प्रिंटिंग ज़रूर करता। तो ये यहाँ पे नहीं गया, कंटिन्यू ने क्या किया, उसको ऊपर कंटिन्यू कर दिया और फिर ये नेक्स्ट इटरेशन के लिए अंदर आया तो उस टाइम पर आई की वैल्यू सेवन हो गई थी। तो जब ये सेवन के लिए आया तो यहाँ पर कंडीशन फॉल्स थी, तो ये फिर नीचे तक गया और उसने सेवन को प्रिंट कराया। फिर जब आई की वैल्यू एट हुई तो अंदर आया एट के लिए, तो उस टाइम पर ये वाली कंडीशन ट्रू हो गई। ये वाली कंडीशन ट्रू होने की वजह से ये फिर कंटिन्यू कर गया और ये प्रिंट आई तक नहीं पहुंच पाया, जिसकी वजह से एट प्रिंट नहीं हुआ। उसके बाद फिर नाइन के लिए अंदर आया तो कंडीशन फॉल्स थी, तो नीचे तक गया, नाइन प्रिंट कराया, फिर ऊपर से टेन हो गया, फिर अंदर आया तो उस टाइम पर भी कंडीशन फॉल्स थी, नीचे तक गया और उसने टेन को डिस्प्ले करा दिया। तो इस तरीके से हमने देखा कि हमने हमारे जो आउटपुट है उसमें सिक्स छूटा है और एट छूटा है और बाकी सारे नंबर वन टू टेन डिस्प्ले हैं।
तो कुछ इस तरीके से देखा हमने कि जो कंटिन्यू स्टेटमेंट होता है वो स्टेटमेंट्स को स्किप करा देता है और बाईपास द स्टेटमेंट कर देता है। ठीक है, अगर आपसे कोई पूछता है कि बताइए लूप कितनी बार चला है, तो लूप हमारा पूरा टेन टाइम चला है, क्योंकि कंट्रोल टेन टाइम्स लूप के अंदर आया। तो how many times loop will execute, तो आपका आंसर होगा टेन टाइम्स। लेकिन अगर आपसे कोई पूछता है कि प्रिंट कितनी बार चला है, प्रिंट स्टेटमेंट कितनी बार एग्जीक्यूट हुआ, तो प्रिंट सिर्फ एट टाइम्स एग्जीक्यूट हुआ है, क्योंकि प्रिंट ने सिर्फ एट वैल्यू प्रिंट करी है। वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स छोड़ दिया, सेवन और फिर एट छोड़ दिया, नाइन टेन। अगर आप काउंटिंग करोगे तो ये एट टाइम्स होगा। तो प्रिंट स्टेटमेंट चला एट टाइम्स और लूप चला पूरा टेन टाइम्स। अब ये प्रिंट एट टाइम्स क्यों चला? बिकॉज ऑफ कंटिन्यू स्टेटमेंट, क्योंकि हमने यहाँ पर कंटिन्यू स्टेटमेंट लगा दिया, इसकी वजह से सिक्स और एट आने पर वो कंटिन्यू कर गया और नीचे वाले स्टेटमेंट को उसने स्किप करवा दिया। तो इस तरीके से हम कंटिन्यू स्टेटमेंट का यूज़ करते हैं। आप कोई लॉजिक बना रहे हो जिसमें किसी पर्टिकुलर कंडीशन में आपको लगता है कि जब ऐसा कुछ हो तो ये वाले जो स्टेटमेंट हैं वो एग्जीक्यूट नहीं होने चाहिए, तो जितने भी स्टेटमेंट आपको छुड़वाने हैं उसी के जस्ट ऊपर आपको कंटिन्यू स्टेटमेंट का यूज़ कर देना है, कुछ कंडीशन लगा के, जिसकी वजह से जब वो कंडीशन ट्रू हो जाएगी तो कंट्रोल उसके नीचे नहीं जाएगा और कंट्रोल वहाँ से वापसी मारेगा, नेक्स्ट इटरेशन के लिए दोबारा से एंट्री मारेगा और आपका काम आसान हो जाएगा। तो इस तरीके से कंटिन्यू स्टेटमेंट का पर्पस है और हम इसीलिए कंटिन्यू स्टेटमेंट को यूज़ करते हैं। आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। अगर आप देखना चाहते हो वाइल में इसको, तो वाइल में भी कर सकते हैं, इसको बहुत आसान है। देखिए कैसे करेंगे, हम इसी में एडिटिंग कर देते हैं। हमें आई इक्वल वन लिया, उसके बाद हमने लिख दिया वाइल और उसके ब्रैकेट में लिख दिया आई लेस इक्वल टेन, क्योंकि हमें दस तक लूप चलाना है। सो हमने यहाँ पे ये कर दिया और उसके बाद हमारा इफ़ यहाँ के यहीं रहेगा, प्रिंट भी यहीं कहीं रहेगा। और उसके बाद हम इसमें जो i equal to I plus one है उसको भी हम थोड़ा सा इसको चेंज करना पड़ेगा। I is equal to I plus one अगर हम वाइल के चलते यूज़ करते हैं तो हमें यहाँ पे इसके ऊपर ही कर देते हैं I is equal to I plus one. चलिए हम लोग एक बार नीचे करते हैं, उसके बाद समझते हैं कि इसमें क्या हो रहा है। तो i is equal to I plus one, तो इसको हम रन करते हैं। तो ये देखिए ज़रा ध्यान से, हमने इसको रन किया तो इसने सिर्फ वन टू फाइव दिया। इसका रीज़न देखते समझते हैं क्या हो रहा है। अगर हम यहाँ पर ऐसा कुछ करने वाले हैं तो हुआ क्या है कि जब ये फाइव तक कंडीशन हमारी फॉल्स थी तो आराम से नीचे गया और प्रिंट करता गया और हर बार ये एक एक बढ़ता गया। उसके बाद जब आई की वैल्यू सिक्स हुई होगी तो सिक्स टाइम में जब ये अंदर आया तो उसने क्या किया यहाँ पे ये कंडीशन ट्रू हो गई तो वो इसने इसको कंटिन्यू कर दिया। जब ये कंटिन्यू कर दिया तो यहाँ से वो ऊपर चला गया और ये दोनों ही स्टेटमेंट छूट गए। अब इसमें प्रिंट छूट गया तो कोई दिक्कत नहीं, पर I is equal to I plus one छूट गया, जिसकी वजह से वो सेवन ही नहीं हो पाया। तो वो आई की वैल्यू सिक्स बनी रही और जब वो दोबारा से उसने एंट्री मारी तो यहाँ पर फिर से सिक्स था तो फिर से वो कंटिन्यू कर गया, फिर से सिक्स था, फिर से कंटिन्यू कर गया। इसकी वजह से लूप ये कभी रोक नहीं पाएगा और सिक्स पे वो कंटिन्यू करता रहेगा और हमारा जो आउटपुट है वो सिर्फ वन टू फाइव रह जाएगा और फिर ये लूप इन्फिनाइट चलता रहेगा फाइव प्रिंटिंग के बाद। तो इसलिए थोड़ा सा गलत हो जाएगा। तो इस केस में हम क्या कर सकते हैं, जैसे कि अगर हम कुछ ऐसा लिख दें तो हमारा लूप सही हो सकता है। इसको यहाँ से हटा दिया और यहाँ पर पेस्ट कर दिया। ऐसे क्या होगा, अभी आई की वैल्यू वन छप जाएगी, यहाँ टू हो जाएगी। उसके बाद ये कंडीशन फॉल्स है तो ये एक काम करते हैं, प्रिंट को नीचे ही कर देते हैं और तभी कुछ इसका हिसाब किताब बन पा रहा है, क्योंकि I is equal to I plus one disturb कर रहा है। सो यहाँ पे हमने प्रिंट आई कर दिया। तो अब इसको अगर हम चलाते हैं तो अभी हमारा पूरा आ चुका है, बस स्टार्टिंग का वन नहीं आया। तो अगर हम वन भी लाना चाहते हैं तो हम इस लूप को फिर जीरो से चला देंगे और इस सिचुएशन को संभाल लेंगे। तो हम देखेंगे कि हमारा वन भी आ चुका है और सारे प्रिंट हो चुके हैं, बस सिक्स और एट हमारा यहाँ पे प्रिंट नहीं हुआ है। तो इस तरीके से हम वाइल लूप में कंटिन्यू का यूज़ कर सकते हैं। सीधा सा Concept बस कंटिन्यू का यूज़ ये है कि जब भी हमें किसी पर्टिकुलर कंडीशन पे कुछ स्टेटमेंट को स्किप करवाना हो जिन्हें एग्जीक्यूट नहीं करवाना है, तो वहाँ पर हम कंडीशन लगा के कंटिन्यू स्टेटमेंट का यूज़ करते हैं, जिसकी वजह से हमारा काम आसान हो जाता है और हमारा काम पूरा हो जाता है। ओके, तो आशा करता हूँ आपको ये समझ में आ गया होगा। चलते हैं नेक्स्ट, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।